तो यह Samsung Tab S5e जो कि Samsung ने हाल ही में लॉंच कर रही है और आपको बता दें कि यह Samsung की अभी तब की सबसे पतली यानि थिनिस टाबलेट है Samsung Tab S5e features power packed हैं और कीमत भी आपको बताएंगे performance भी बताएंगे और यह भी बताएंगे कि क्या यह आपको खरीदनी चाहिए या नहीं बताएंगे आपको इसी review में आप देखो है टेक तक मैं हूँ शुतिष शामा तो Samsung Tab S5e की कीमत शुरू होती है 35,999 रुपे से और आपको बताएंगे कि इसका एक और वर्जिन है जो की Wi-Fi LTE वर्जिन है उसकी कीमत है 40,000 रुपे यह है सबसे थिनिस्ट टाबलेट सामसंग की अभी तक की जी हाँ इसकी यूस्पी है इसकी थिनिस्ट थिनिस्ट सो आपको बदेगा है इसकी काफी तक लिए इसकी अधनि एक और आपको बदेगा है इसकी पूल्ट आलुमियूनियू बोडु टी गई है विच मेक्स इसलोग रही बेरी त्रेमियूम डिस्पाइट इसकी तूपर इसलिम वेसला थे फिंगर पिंगर्प्रिंट भी इसमें इ और टाबलेट का फाइदा तभी तो है So design-wise, yes, full marks to this tablet and yes, क्योंकि बहुत पतली है, it's easy to carry and it's very, very handy और बता दें आपको की काफी lightweight है इसलिए टाबलेट का ये purpose पूरी तरह सॉल्व करती है You'll actually forget your laptop when you'll hold this one So ये keyboard जो है, फिलहा launch offer में आपको मिल रहा है 3,000 रुपे का, लेकिन इसका original price है 7,999 रुपे And yes, it solves both the purpose आपके टाबलेट का book cover तो बनी रहा है साथ ही इसमें दिया गया है keypad भी This is super awesome Yes, जब आप इसको use करेंगे, तो actually में आप भूल जाएंगे laptop को भी A very good looking book cover, ये qwerty keyboard तो है ही साथ ही इस dex का काम भी करता है ये एक cover भी बन जाता है और typing इसमें बहुत अच्छी तरीके से होती है Book cover इसे अच्छे से close करते वक्त डामेज भी नहीं करता तो आपकी टाबलेट जो है safe है और जितना ही keyboard comfortable है टाइप करने में ये देखिये ताबलेट पे भी It's a touch tablet, you can paint, you can type, do anything you want Wow इसका डिस्पेय कल़फूर और वाइरंट है Super AMOLED दिस्पले है विद 10.5 inches WQXGA, डाइजल है 2560 इस्तु 1600P इसमें movie streaming काफी अच्छी एक्स्पीरिंस देती है especially जब इसमें 4X AKG Tune Speakers दिये गए हैं तो अगर मुवी बफ हैं, तो Samsung has nailed this experience with this Tablet. आपको बताने कि इसमें खास बात है कि इसमें Quad Speakers दिये गए हैं, यानि दो Speakers उपर की तरफ और दो Speakers नीचे की तरफ. तो अगर आप Tablet को या तो horizontally देख रहे हैं या vertically, sound का जो effect है वो इस तरहें travel करता है कि it give you the maximum experience of the best sound quality, जो की दिया भी. विल इसमें videos जो हैं, आप 14 घंटे तक at one stretch देख सकते हैं, so that is a very good thing है, और साथी आपको बताएं कि इसमें Qualcomm Snapdragon 670 दिया गया है, और काफी power efficient है, there was no heating issues, there was no lag issue, everything was just very, very good. So, जैसे बताया, multitasking इसमें बहुत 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 बहुतरीन तरीके से हुई, कोई problem नहीं आई, हलां कि gaming ये में हमें थोड़ा impressed नहीं कर पाई, tablet में 4GB RAM है, बट इससे बहुत ही smartly optimized किया गया है, and works fine. इसका One UI अच्छा design है, और ज्यादा productive work करता है, तो Samsung DeX एकदम आपके tablet को desktop में बदल देता है, and it's very easy to use. रगुलर Android split screen interface की जगे, this is a better option, and very handy to use, and very, very comfortable. Now, who needs a desktop also now? इसमें दो camera दिये गे है, back side में दिया गया है 13MP का camera, and the front one is 8MP. Now, you can't compare it with the smartphone cameras, that are meant for a very perfect photography, लेकिन हाँ, आपका काम इससे चल जाएगा, decent pictures इससे आएगी, so yes, it's good enough. वहीं वीडियो इसमें full HD है, at 30 frames per second, और 4K at 30 frames per second. तो यह मैं फ्रॉंट कामरा से रिकॉर्ड कर रही हूँ वीडियो, जो की Samsung S5E से रिकॉर्ड किया गया है, and you can see it's coming out fantastic. Now, moving on to battery, आपको बता दे के इसमें 7,040 mAh की बैटरी दे गई है, और exhaustive usage में इसने 5-6 दिन तक हमारा साथ निभाया, और साथी इसमें fast charging भी है, which is actually required, क्यूंकि आप इतना constant uses से करेंगे, तो fast charging तो जरूरी है, so yes, the fast charging serves the purpose here. वहीं जो fast charging है, 14W charging है, which is very, very good enough. Now, the question comes, कि Samsung Tab S5e को खरीदना चाहिया या नहीं, हमने आपको पूरा रिव्यू दिखाया, इसकी खास बातें बताई, क्या में सिंथा यह भी बताया, अब आप इसे compare मत करिये, जो कि 10,000 या 15,000 की ब्राकित में टाबलेट साथी हैं, क्योंकि वो यूजिवल टाबलेट हैं, this is something special, ऐसे features आपको उन टाबलेट में नहीं मिलेंगे, इसमें जिस तरह के features दिये गए हैं, वो actually आपके बाकी गाजट को फेल कर देते हैं, क्योंकि this is an all-rounder gadget, जो कि यह होगा तो आपको desktop, smartphone, laptop, desktop किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और यह सारे purpose आपके solve करेगा, and that is the reason, इसकी की मतलगभग तक की रखे गई है, so, जी हा, आप budget tablet से कम पहन ना करें, अगर आपको actually a serious buying करनी है, for a tablet जो आपका purpose पूरी तरे से solve करें, that is the reason that you should be buying it, and the slimmest है, खुबसूरत है, मुझे बहुत अच्छी लगे,